दोस्तों इस दुनिया की सबसे कीम्ती चीज है समय, समय हमें बिलकुल मुख में मिलता है और एक बार समय हाथ से निकलने के बाद हमें वापस दोबारा नहीं मिलता और जो लोग इस समय का सदुपयोग नहीं करते वे सिवाए पच्चतावे के और कुछ नहीं कर सकते जो लोग वियर्थ के कामों में समय बर्बाद कर देते हैं समय उनके जीवन को अपने इच्छा अनुसार बदल देता है इसलिए आप इन 24 भंटे यानी 86,400 सेकंड का ऐसे ही प्रयोग करें जैसे एक गरीब मजदूर अपने मेहनत से कमाए हुए रुपयों का उप्योग सोच समझ कर करता है क्योंकि आपका आने वाला भविश्य कैसा हो गई यह इसी बात पर निर्भर करता है कि आज आज आप क्या कर रहे हैं लोग अपना व्यक प्यार मोहबबत में मूवी, टीवी और स्मार्टफोन और सोशल मीडिया फेस्बुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम और वाटसेप पर बरबाद कर देते हैं ये सब चीजे गलत नहीं लेकिन हद से ज्यादा इन सब में लगे रहना मूर खता है इनका इस्तिमाल सीमित रूप से करना चाहिए क्योंकि ये सब ऐसे चोड है जो हमारे कीम्ती वक्त को चुरा रहे हैं इसलिए इन पर लगाम लगाना आवश्यक है पर उस समय दुख की बात ये होगी कि तब आप उसे खोच चुके होंगे और गुज्रा हुआ वक्त वापस नहीं लाया जा सकता हमारे जीवन के एक सेकंड खीमत इतनी है कि दुनिया का अमीर से अमीर आदमी अपनी सारी दौलत भेज कर भी उसे नहीं खरीज सकता अब मुड़े की बात करते हैं कि बर्बाद हो रहे हैं टाइम को कैसे मैनेज करें एक अपनी दिंचर्या पर नजर रखे कि आपका वक्त कहां बर्बाद हो रहा है 2. जितना हो सके प्यार मुहबबत से दूर रही क्योंकि आप माने या ना माने दुनिया के लाखों लोग इसी वजह से अपने जीवन को बर्बाद कर देते हैं 3. कुछ लोग ऐसे होते हैं जो खुद तो कुछ करते नहीं और दूसरों को भी फाल्तू की बातों से उल्जा कर उनका भी समय नश्ट करते हैं इसलिए ऐसे गफुल लोगों से दूर ही रहे आज का काम कल के लिए ना टाले बहाने बजी से बचे 5. बहतर यही रहेगा कि सोने से पहले कल के कामों का नोट बूक में लिख ले 6. जरूरी कामों को अलग लिखे और गेर जरूरी कामों को अलग लिखे 7. अपनी दिंचर्या के हिसाब से समय का प्रबंध करे जैसे 5 बजे जगना 6-7 बजे तक यायाम करना ऐसे ही अपने दिन भर के कामों की टाइमिंट सेट कर ले 8. किसी काम को करते वक्त खुद से एक सवाल पूछे की इस काम को करने से मेरे जीवन में क्या बदलावाएगा क्या ये काम मेरे लक्षे को हासिल करने में मददगार साबित हो सकता है ऐसी और मोटिवेशनल वीडियो के लिए मोटिवेशनल सोलू सैनी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें जिससे आपको हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे धन्यवाद